एक सेक्शन का आपको काफी दिन से इंतजार है और वो है section 128 capital A. 128 capital A बात करता है interest और Penalty के एग्जेम्पशन की, यानी interest और Penalty को गवर्नमेंट माफ कर देगी अगर आप अपना टैक्स पे कर देते हैं। इस सेक्शन को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। 128A आता है फिफ्टी थर्ड काउंसिल मीटिंग की रिकमेंडेशंस के बाद, और इसमें बताया गया कि 1718 से लेकर 1920 तक जितने भी शो कॉज नोटिस इशू हुए हैं under section 73, mind my words, 74 के नोटिस इसमें कवर नहीं हैं। तो 73 के जितने भी नोटिस आपको आए हैं 1718 से लेकर 1920 तक, तो उनमें अगर आपका कोई डिमांड है और उस डिमांड के तीन कॉम्पोजिशन हैं, उसमें टैक्स भी होगा, interest भी होगा और Penalty भी होगी। तो अब आपको क्या करना है और इसमें कौन से केसेस कवर हैं, कब से आपको ये रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा, कब से सेक्शन एनफोर्स होगा, कब गवर्नमेंट इसको नोटिफाई करेगी, उन सब के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में डिटेल में। फ्रेंड्स, 128A आता है तीन तरीके के केसेस को कवर करने के लिए। पहला, आपको अभी शो कॉज नोटिस इशू हुआ है जो कि मोस्टली होगा 1920 के केसेस में। अभी आपका ऑर्डर इशू नहीं हुआ है, यानी DRC 7 along with the order issue नहीं हुआ है। तो ऐसे केसेस में जब ये स्कीम नोटिफाई हो जाएगी, जब ये सेक्शन एनफोर्स हो जाएगा, तो आपको उस नोटिस के अगेंस्ट बेनिफिट मिलेगा interest और Penalty का। आप टैक्स पे करिए, नोटिस विड्रॉ हो जाएगा। दूसरे केसेस होंगे जिनमें नोटिस इशू हुआ, डिमांड ऑर्डर भी इशू हो गया, लेकिन अभी आपने अपील फाइल नहीं करी है, आपने फाइल कर दी है तो पेंडिंग है। तो उन केसेस में भी आपको उस डिमांड के अगेंस्ट आप अपील विड्रॉ करेंगे और उस डिमांड के अगेंस्ट आपको इसका बेनिफिट मिल जाएगा, आपकी interest और Penalty को माफ कर दिया जाएगा। तीसरे तरीके के केसेस कवर होंगे, आपको एससीएन इशू होता है, डिमांड इशू होती है, आपकी अपील भी आपके अगेंस्ट डिसाइड होती है और जेस्टेट ना बनने की वजह से आप अभी आपकी अपील पेंडिंग है, तो वो भी केसेस इसके अंदर कवर होंगे और आपको interest और Penalty का बेनिफिट इस केस में भी मिलने वाला है। तो इंपॉर्टेंट हमने तीन तरीके के केसेस कर लिए। पहला एससीएन है, डिमांड ऑर्डर नहीं है, एससीएन है, डिमांड ऑर्डर भी है, अपील डिसाइड नहीं हुई है। तीसरा एससीएन हुआ, डिमांड हुई, अपील आपके अगेंस्ट डिसाइड हुई और वो अभी पेंडिंग है फॉर फर्दर जेस्टेट के पास, जेस्टेट अभी कॉन्स्टिट्यूट नहीं हुआ है। तो 128A के अंदर सबसे ज्यादा क्वेश्चन ये पूछा जाता है और इनफैक्ट कल मेरा एक प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस था। I was appearing in one of the case, I was appearing in one of the case before GST department, और उसमें जो दूसरे काउंसिल थे वो रिलीफ मांग रहे थे 128A के अंदर। तब उसमें ये एक्सप्लेन किया गया और ये बताया गया हमने कि 128 अभी नोटिफाई नहीं हुआ है, एनफोर्स नहीं हुआ है, अब ये एक बिल है और बिल एक्ट बनेगा जब ऑनरेबल प्रेसिडेंट इसके ऊपर अपनी कंसेंट देंगे और उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट का सीबीआईसी डिपार्टमेंट इसको नोटिफाई करेगा और स्टेट गवर्नमेंट का जो कमर्शियल टैक्स डिपार्टमेंट है उसके कमिश्नर्स भी इसको नोटिफाई करेंगे। और उसके बाद हमें ऐसा लगता है कि पोर्टल के ऊपर भी कोई फॉर्म आएगा जहां पे आप डिक्लेरेशन देंगे कि ये Amnesty scheme का बेनिफिट लेने के बाद आप कोई अपील फाइल नहीं करेंगे, तभी आपको इस स्कीम के अंदर रिलीफ मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये एक इंपॉर्टेंट वीडियो था 128A को लेके। बहुत सारे क्वेश्चंस इसको लेके पूछे जा रहे हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं।
आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को share कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you very much for watching this video. Have a nice day.